हलो, मोदी जी बोल रहे है? हाँ हाँ मैं बोल रहा हूँ हर हर मोदी, घर घर मोदी मैं अपने किस देश्वासी से बात कर रहा हूँ भाईयो बैनो मैं गबबर सिंग बोल रहा हूँ अरे गबबर सिंग? बोल ये सरकार मोदी सरकार है? वे दो थे, तुम तीन जी सरकार, मैं जेटली और अमित्सा तुमने उन बुढ़ों को चुम-चुम के मारा कैरियर बरबाद कर दिया सरकार, यह स्वन्थ सिना तो बच ही गया है अच्छा यह बताओ, जेटली कौन है? सरकार, मैं चाय बेचता था और एक बड़ी महंगी चाय आती थी टेटली टीम तो महंगी चाय टेटली देखके लगा कि जेटली भी महंगा होगा इसलिए मैंने इसे अपना दोस्त बना लिया अब तो तुझे जेटली बहुत महंगा साबित हो रहा है क्यों? हाँ सरकार, महंगा तो पढ़ रहा है मोधी का ना मिट्टी में मिलाई दियो, जीडिपी गिराई दियो मुझे लगा कि तुझे जुमले ब्रेटली की स्पीट से फेकता है इसलिए तुझे जेटली पसंद है जी सरकार खाकूर ने तो हिज़रो की फौज पाली थी सुना है तुमने औरतों की फौज पाल रखी है अपने मिनिस्टरी में क्यों? कैसे सरकार? हो मिनिस्टर जेम्स को बनाई दियो और डिफेंस मिनिस्टर आउरत को बनाई दियो फावरें मिनिस्टर आउरत को बनाई दियो बहुत ना इंसाफी है जी सरकार जानते हो पच्चास पच्चास मीन तक बच्चार होता है उस सोता नहीं तो मा कहती है बेटे सो जा नहीं तो गबर आ जाएगा सरकार पूरे हिंदुस्तान का सोया हुआ मर्द जाग जाता है जब उसकी पत्नी उसके कान में कहती है कि आज रात टीवी पर मोधी आएगा पता है सरकार ने हम पर कितना इनाम रखा है पचास हजार रुपए पूरे पचास हजाए ये कौन बड़ी बात हुई सरकार डीमोरेंटाइजेशन करने में तो हमने देश के पूरे पचास हजार करोड बरबाद कर दिये तुमने तो कहा था कि तुम हमारे एक काउंट में 15 लाग त्यांस पर कराओगे काले धनकार क्या हुआ उस पैसे का सरकार आपके पास जो पैसे हैं वही बच जाए हमारी सरकार में तो इसी में अपनी गनी मत समझे तुम क्या समझकर पलट करें कि जनता सवास ही देगी पूर के बच्चे हैं पूर का बच्चा पहले था सरकार आजकल तो अडानी और अम्बानी भी मुझे चप्चा कहते हैं ये राम देव कहां है जो काला धन लाने वाला था सरकार आजकल तो वो बाल काले करने वाले तेल बेच रहा है बहुत फॉरेंट ट्रिप मार लियो अब इसकी सजा मिलेगी बहर अब बहर मिलेगी मजा भी बहुत मार लिया हमने सरकार सब ही देशों के अलग-अलग फोटो के अल्बम बनाए हैं हमने यह जापानी ट्रेन क्या है मोदी जी जापानी तेल तो जानते होंगे सरकार एक बार लग गई तो बहुत लंबी चलती है अच्छा चलो जाते जाती यह तो बता दो यह जी-एस्टी क्या है डांकू होकर जी-एस्टी नहीं जानते सरकार डांकू और नेता तो एक ही होते है जी-एस्टी का मतलब होता है गबबर सिंग का टैक्स झाले क्वास्टी